नमस्कार मित्रों, मैं pandit Umashankar Agnihotri. आज इस वीडियो के माध्यम से हम सब जानेंगे अक्षय तृतीया के बारे में। अक्षय तृतीया शास्त्रों में अक्षय तृतीया का बड़ा महत्व है। इस दिन भगवान परशुराम जी का जन्म भी हुआ है। इसे परशुराम जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। अक्षय तृतीया धार्मिक दृष्टि से यह वह तिथि है जिसका कभी क्षय नहीं होता। यह वैशाख माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को आती है। इस वर्ष अक्षय तृतीया तिथि पर्व 14 मई शुक्रवार को होगा। हालांकि इस समय देश में कई जगह लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है और लॉकडाउन की स्थिति के चलते कोई विशेष खरीदारी नहीं हो पाएगी, लेकिन घर पर पूजा की विधि और दान पुण्य से त्योहार को सुखमय बनाया जा सकता है। वैसे भी इस साल अक्षय तृतीया शुक्रवार की शुभ योग में आ रही है, जो बेहद ही लाभकारी होगी। आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि लॉकडाउन में कैसे मनाएं अक्षय तृतीया का पर्व और साथ ही जानेंगे वो उपाय जो आपको धनवान बना सकता है। साल 2021 में <clears throat> अक्षय तृतीया का पर्व 14 मई शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। अक्षय तृतीया पूजा का मुहूर्त होगा 14 मई शुक्रवार प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट तक। तृतीया तिथि प्रारंभ होगी 14 मई शुक्रवार प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तीस मिनट पर। तृतीया तिथि समाप्त होगी 15 मई प्रातःकाल सात बजकर उनसाठ मिनट पर। सोना खरीदने का शुभ मुहूर्त होगा 14 मई प्रातःकाल पाँच बजकर अड़तीस मिनट से पंद्रह मई पाँच बजकर तीस मिनट तक। मुहूर्त की कुल अवधि तेईस घंटे बावन मिनट होगी। इस बार भी बहुत सी जगहों पर लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। लॉकडाउन के चलते अगर आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं तो अक्षय तृतीया के दिन घर में ही अक्षय तृतीया का त्योहार मनाएं। अक्षय तृतीया के दिन घर के स्वर्ण आभूषणों को एक सामान कटोरे में लेकर के कच्चे दूध और गंगा जल से स्वच्छ कर लें और उन्हें एक लाल कपड़े पर रख करके हल्दी, कुमकुम, चंदन आदि के द्वारा उसका पूजन करें। इस पूजन करते समय उन पर लाल फूल चढ़ाएँ या फिर गेहूँ भगवान श्री विष्णु के चरणों में रख करके उनकी पूजा करें। इसके बाद इन गेहूँ को लाल वस्त्र में लपेट करके तिजोरी में रख दें। गेहूँ को कनक अर्थात सोने के समान माना गया है, इसलिए आज के दिन इनकी पूजा करते करने से कई शुभ फल प्राप्त होते हैं। अक्षय तृतीया पर दान का खास महत्व है। शास्त्रों में इस दिन जल का कोई पात्र यानी बर्तन जैसे गिलास, लोटा, घड़े का दान करना शुभ माना जाता है। मान्यता है कि गर्मी के मौसम में जल से जुड़ी शीतल चीजों का दान शुभ होता है। इसके अलावा आज के दिन गुड़ या मीठी रोटी बना करके भी गाय को खिला सकते हैं। इस बार अक्षय तृतीया शुक्रवार के शुभ योग में आ रही है। ऐसे में आज के दिन माँ लक्ष्मी जी के पूजन से घर में समृद्धि आती है। अक्षय तृतीया पर सोना या अन्य धातुओं से बनी चीजों की खरीदारी बहुत ही प्राचीन और शुभ मानी जाती है। अगर आप खरीदारी के लिए घर से बाहर नहीं जा सकते तो धन लाभ के लिए ये उपाय कर सकते हैं। इन दिन माँ लक्ष्मी के मंत्रों और ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करना शुभ होता है। इस दिन माता लक्ष्मी को चावलों की मीठी खीर का भोग लगाएँ।
यदि आप पूजा में हल्दी की गांठ का प्रयोग कर इस हल्दी को अपने धन रखने के स्थान पर पीले कपड़े में लपेट करके रखते हैं तो आपको धन लाभ होता है। इस दिन घर पर रखी सोने की चीज़ों पर थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी और अक्षत डाल दें, धन लाभ होता है।